दोस्तो नमस्कार स्वागत है आप सभी का रेलवे ग्रूप डी की परिष्छा 2018 जहां दोस्तो जैसा कि आप सभी को पता होगा रेलवे ग्रूप डी की अंसर की आई बहुत से बच्चे परिसान हुए थे कि उन्सको अपनी अंसर की डाउनलोड करने में थोड़ा सा परिसानी का सामना करना पड़ा लेकिन साकोसल सभी ने अपनी उत्तरकुंजी डाउनलोड कर ली अब बच्चों को दिक्का दिया रहे हैं कि आप में से अधिकतर बच्चों के जो अंसर हैं वो 30, 35 और 40 के बीच में हैं तो उन लोगों के सबसे बड़े जो 3 सवाल हैं वो हम जानेंग जो बच्चे 30, 35, 40 नमबर पाएं हैं तो पहला सवाल यह है कि हम 30, 35, 40 नमबर पाएं हैं तो हम सेलेक्ट हो सकते हैं दूसरा सवाल यह है अगर नॉर्मलाजिशन होता है तो उससे हमारे कितने नमबर बढ़ेंगे और क्या हमारे सेलेक्शन के चांसे बन सकते हैं और तीसरा सवाल ये था अगर अंसर कुझी में गलतियां है तो उसके लिए क्या करें तो पहला सवाल तो ये है कि अगर नॉर्मलाजेशन होता है तो उससे आपके नंबर बढ़ेंगे जहां दोस्तों नॉर्मलाजेशन से आपके 10-12 नंबर तक बढ़ सकते हैं जैसा कि पिछले एक्जाम में हुआ था ALP टेक्निशन के एक्जाम में जो बच्चे पहले नहीं पास थे वो दुबारा से अंसर की आने के बाद पास हो गए थे पहले इन बच्चों के संक्या 5,88,000 थी और बाद में यह बढ़ कर 12,00,000 से भी अधिक हो गई थी 3,00,000 के आस पास तो यहाँ पर डबल बच्चे पास हो गए थे तो अगर नॉर्मला जेसन होता है तो यहाँ पर आपके 10, 12, 14 नंबर भी बढ़ सकते हैं जो 40 नंबर वाले के यहाँ पर 50, 55 नंबर भी बन सकते हैं तो वहाँ पर आपके पास होने की संभावना बन जाती है कहने का मतलब यह है कि 30, 35 और 40 वाले भी पास हो सकते हैं अगर नॉर्मला जेसन में आपके अच्छे कासे नंबर बढ़ते हैं तो बात करते हैं उत्तर कुंजी में गलतिया हैं यहां और आपके पास हैं आपको परती पर चाहें आपको अपर तो दिया नबर दिया जाएगा अगर आप सही साबित होते हैं तो लेकिन आपको ध्यान लखना है आपको प्रति परसन 50 रुपया सुल्क का भुक्तान भी करना है तो ध्यान रहे उनी प्रसनों पर करें जिन पर आप एकदम 100% से ओर हों कि हाँ यह सई हो सकता है तो यह तीनों प्रसंट यह उनके जवाब से जिनको आप ध्यान में रखेंगे तो आपके नंबर बढ़ सकते हैं 30-35-40 वाले घबराएं बिल्कुल भी नहीं परिसान नहों उनके भी सेलेक्शन के चांसे हैं अगर से कासे मार्क्स बढ़ जाते हैं तो फिला अचके वीडियो में अतना ही आगे की अपडेट के लिए हम से जुड़े रहें नहने बाद